रंग जाओं तेरे रंग में रंग जाओं तेरे रंग में तो फौरां उसको लेकर घर पहुचो यहार यहार पर मा बुआ जी को ना पुलिस गरफतार कर रही है क्या? आरे, वोसाब छोड़ो, तुम आ जल्दी आजयो ठीक, भीया, आ रहे, आ रहे हाह, जल्दी आओ, यार दानीयचल थर चल कि हम बात करते हैं तुमें तुमें हाथ खूड़ीया मारा हमने आपसे कहा हम अपने घर जाना चाते हैं आपके साथ नहीं जाना चाहते हम प्लीज घर चलो दानी नहीं दानी बस करो यह बेकार की जितमन करो हमारे साथ जुप जाप हमारे साथ घर चलो इस वक्त वह भुआ और मा को पुलिस अरेस्ट कर रही है एध बार यह मसला सुन जा दो उसके बाद जो कुछ तुम्हारे साथ हुआ हम बैठके खुद सुनेंगे प्लीज दिकत क्या तुम्हारी तीस दिन मांगे था ना तुमने हमसे खुद को साविद करने के लिए दिये था ना तीस दिन पर भाग क्यो रही है तुम हम भागनी रहे है दुरूप जी शायद आप भूल रहे है कि आपने हमे ठका मार के गर से निकाला था अब हम तुमें इस खर में एक बल भी बरदाश ने कर सकतें धानी तुम इस खर में रहने कर लाइक नहीं हो उठो यहां से और निकलो तुपार अपनी शकल यार लेकर मताना ठीक लेने भी तो हम आये ना आये ना लेने प्लीज चलो आपको एक ही बार कितनी बार बताया हम अपने घर जाना चाहते थानी बस बहुत हो कि अब हमें मजबूर मद करना कि हम कुछ ऐसा करें जो तुमें पहले कुल भी अच्छा ले लगेगा अच्छा लेका अच्छा लेका अच्छा लेका अच्छा लेका 28 दिन है अभी तुमारे पास अच्छा लेका निज उतारी है नगे जाओं तेरे रवादा चलो इने लेकर अरे उपापा आता हो मकेले नी जाएंगे उपाँ पापा ये क्या कर रहे हैं आप माँ हैं बुआ जी हैं वो जैसे करम करेगा वैसे फल देगा भगवान यही है इता का ग्यान इस्पेक्टर हमारा भाई किसी वक्त लेकर आने वाला धानी को प्लीज प्लीज फुर इंतियार कर लीजिए उसे कहना धानी को लेकर धानी आजाए आजाए इंस्पेक्टर, यह है दानी, हमारी बत्म, हमारी बत्म, हमारी बत्म आपको जो भी सवाल जवाब करने आप, आप दानी से गरिए, और मारी माँ और भुह को परिशान करने की जरूरत नहीं आपको, जो भी सच है प्लीज, प्लीज इन्हें बताता। बोलिए सचा ही बताइए, सद्य के उपासक को किसी का भाय नहीं होता, और जो सच का उपासक होता है, वो बिलकुल निडर होता है, सद्य परिशान हो सकता है, लेकिन परास्त नहीं हो सकता, ये भी एक कटू सत्य है, सब कुछ सच सच बताईए आज है, बदाईए धानी वच्चा, इंस्पेक्टर तब आपके सामने है, सब कुछ सच सच बताईए आज है, क्योंकि कुछ लोग उनका परदापाश होना बहुत आवशक हो गया है भी। खामोश क्यों है आप, बुलिये ना, किसी के दवाव में मताईए, सब कुछ आज सच सच बताईए दिये, इस्पेक्टर, इन्ही जाने दीची, इन्होंने कोई तक्टी नहीं की, आज आज सची कि आज सच बताईए, आज सच सच बोलिये, जूट बोलने के लिए नहीं कहा हमने इसके तब आप जूट बोलो ही आप जो सच्छ वाई कह रहे है पापा इन्होंने कुछ गलत नहीं किया है हमने गलत किया है तो हमें सजा मिलनी चाहिए अरे जूट क्यों बोल रही है अप कोई धमकार आया है हमें बोलिये ना हम खड़ें पुलीस है इजर आपका पती है बोलिये डर दिका है डर तो बहुत पेले ही गतम हो चुका है बापा हम किसी से डर नहीं रहे सच है यजि बता रहे है और ध्रूप जीप diesesवлек सब इस बात को सच मानते हैं तो आप भी मांन लीजिए अगर यही सच थथा तो इतनी देर से यह सब न ठीक्यों कर रहे थी सब को सच पहले क्यों बता दिया इस सब करने की किया जरूरत था दुमें हम बस यहीं चाहते थे कि वो अपके नजरों में गिर जए इस्पेक्टर जो सच है हमने सब बता दिया है अपको तो आप जैसे आपको ठीक ठेखे उमीद है धानी जी आप बहुत सोच समझ कर ये बायान दे रही है बोले नाद की कसम आप सब ने सुना ना क्या कहा इसने असली गुनेगार तो यह है इसे पकड़िए इसे पकड़ कि ले जा ही अपने साथ दानी बच्चा ये क्या कर रही है आप और क्यों कर रही हैście जाने दीजे ना बापा, इस बात को यही खतम करते हैं आप जानते हैं मारे पापा हमेशा से क्या कहते आए हैं भगवान के घर तेर हैं अंधेर नहीं जो कलत है उसे सजा मुलकरी रहे कि चलिए चलिए आप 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 अ चीची एक बात हमको समझ में नहीं आई यह दानी नाम के धमाके ने हमारा इल्साम अपने सर क्यों ले लिया कहीं ऐसा तो नहीं जीजी कि इसमें भी उसकी कोई चाल है जीजी बोलेनाती कसम यह गाओं वाले ना राजनीती में बड़े माहिर होते हैं सरूर कुछ चल रहा है उसकी दिमाग में जहनरूपा उसको समझ आ गया कि उसने गलत लोगों से पंगा लिया है बला टली टलती कैसे नहीं है हमने उसको इतना अच्छा सबक जो सिखाया है अब उसकी आउकात नहीं है हमारे सामने नजर मिलाने की कि बरफ भीना पूरी पिगल गई चीजी एक बात कहें आपने ना जोश जोश में हमारा सर इतना जोड से दीवार से पटका है ना कि अभी बन बना रहा है ये बरफ भीना चंदया तुमारा सर तो रूपा हमने एक ही बार पटका था अपना सर तो हमने दो दो बार पठका, क्या करें? हमारे बेटे की जिन्दगी का सवाल हमें धानी पर के सब्सक्राइब करना माव इसलिए पेपर साइन करवाने आए थे आपसे लेकिन यहां आकर देखा, यहां तो कुछ और ही इसका मतलग गलत धानी नहीं थी गलत आप दोनों थे पर आप दोनों हमारी नजरों में ना किरें इसलिए उसने इसने साथ इसने सारा इल्जाम अगने सर ले भी है आप दोनों ने यह सब इसलिए किया ना क्योंकि उसने दोक है समसे शादे की इतनी नफरत मा इतनी नफरत की आप लोगों ने शराफत की सीमा ही पार कर दे आप लोगों पे भरोसा करके हम ने उस पर इतना बड़ा इल्जाम लगा दे है समझ में यहारा है कि अब किसी मुझ से उसके सामने जाएं नफरत आप दोनों करते थे उससे और आज यह सब करके आपने हमारी नजरे जोका दी उसके सामने खैर बहुत हो कि आप लोगों की मनमानी अब जोकरना हम करेंगे आज से 28 जन तक धानी इस खर में बहु बन के रहेंगे और यहां तक की हमारी पतनी और आप लोग उसे कुछ नहीं कहेंगे और कुछ नहीं करेंगे उसके साथ क्योंकि यह हमारी सिंदगी है पर 28 दिन बाद क्या करना है यह फैसला हम लेंगे और उसके बीच कोई कुछ नहीं कुछ नहीं कुछ नहीं कुछ नहीं ताथ भी नहीं कुआ नहीं मुँटे होँ आप मुँटे होँ मुँटे होँ मुझा आप प्लीज मुझा हमस्य है नमस्युल हमस्युल नमस्युल नमस्यूल नमस्यूल अ, दृूब अ, दानी के खिलाफ, सारे चार्ज़र रप लोगाई है कोईभी कमप्लेंट फाल नहीं हुई है Thank you sir Mazadana एक टेंशन नहीं लेते भीटिया रानी अमने कहा था आप तो बादू रहे सत्य के उपासक को किसी का भाय नहीं होता बच्वा सत्य समय जरूर लेता है लेकिन परास्त कभी नहीं होता जो बच्वा हमारा टाइगर आप से कुछ बात करना चाहता है बात कर लो जैस याराम पापा कह रहे थे कि आपको उमसे कुछ बात करनी दिक्कत के आपको मांते है हमारी गलती है तुमने सच बताने की कोशिश की हमें और अब उमने नहीं सुझा लेकिन जब सब के सामने तुम्हें मौका मिला धानी सच बताने का अब सच क्यों नी बताये तुम्हें? पताओ, नहीं, हम बताते हैं, क्योंकि तुम लड़कों की दिक्कत पता किया है? जब तुम्हारे साथ कुछ गलत हो रहाता है, तुम उसके खिलाफ आवाज उठाने के बजाए चुप कर जाते हैं यह दिक्कत है हवाज उठाने की कोशिश की थी, हमने धुरूची चुप नहीं थे हम पर आपके फैसले के वज़े से हमें चुप होना पड़ा आप जानते हैं, आप हम पर यकीन क्यों नहीं कर पाए हम पर भरोसा क्यों नहीं कर पाए क्योंकि आपके मन में हमारे खिलाफ पहरे से ही बहुत गलत फैमिया थी और तुम मान जाओगी गो और मान लोगी हाँ ऐसे तो बहुत जद्दी गी हो तुम तो फिर इस बार जद कांगा ही तुमारे इस बार अगर जद करते ना दूप जी तो परिवार की इस बद्दाओं पर लग जाती है और अगर हमें सच नहीं पता चलता तो बारे बारे में तो यूँ चेल में पड़ी पड़ी सड़ती रहती जिंदकी बरबाद हो जाती तुम्हारी दानी महान बनने का शौग है तुम्हें बहले मंटफ पर बैड़ गई हमारे साथ भिर उसके बन हर जानते हैं क्या चाते है सच तो यह है कि घर में किसी को नी पता कि कौन क्या चाता है क्या कर रह है ना मैं ना तुम ना मां ना भुआ ना पापा हर कोई बस बस हमारी जिन्दगी से खेल रहा है और अंत में होता क्या है सिर्फ हम पिछते हैं हर किसी के फैसल है जिन्दगी से जुड़े हुए है फकरतिया अपने थानी प्लीज छोड़ दो दूपजी खून बह रहा है हम ठीक है दूपजी जानते है कि आप नाराज है दूपजी पर ये कोई तरीका नहीं है नाराज की चिता रहता अरे तूसरों के गल्तियों के विए अब खुद को सजा क्यों दे रहे हैं अब तो तेखिये आराम से गाडी में बैठी हम आपका अलाज की अपने अपको हाज जोड़ तो कुम्हार है सिरफ अठाईस दिन वागी है अठाईस दिन खातम होते ही प्लीज प्लीज ज़ी जान तीस दिन चाहिए न तुम्हें दिये तुम्हे तीस दिन लेकने कथिस दिन हम तुम्हें खुद आर्समकर छोड़ कराएंगे अज़ी बात वानी हम संभाल लेंगे अपना अपोदानी प्लीज सिर्फ इना कर दो बागी साब आम देख लेंगे दृवजी खून बह रहा है दृवजी दृवजी अरी एक चोट आपसे शमाली नहीं जारी है और आपके रुणी समालींगे दृवजी पानी प्लीज अठाइस दिन दिये है ना आपने हमें अठाइस दिनों में कोई हमें नहीं रोक सकता अपना फर्ज रिभारी से आप भी नहीं